अस्सलाम क्लास। आज हम एक्सरसाइज 8.6 का क्वेश्चन नंबर टू करेंगे। क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट वन हमने कल किया था, ठीक है? अब अगर आपको याद हो तो हमने लास्ट एक्सरसाइज में फार्मूला एक किया था ए प्लस बी ठीक है? A minus B is equals to A का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। ये चीज़ थी हमारे पास हमारे पास ये हमने फाइंड करना था, ये गिवन थी। ठीक है, हमें दी हुई थी। अब हमने क्या करना, भाई हमें ये चीज़ दी हुई है, ये हमने इस फॉर्म में लेके आना है फैक्टराइजेशन फॉर्म में, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर वन, इसके लिए आप लोगों को पता होना चाहिए स्केयर्स का, ठीक है। टू का स्केयर क्या है, थ्री का स्केयर क्या है, फोर का स्केयर क्या है, फाइव का स्केयर क्या है, ऐसे ही, ठीक है, सो ऑन। अब देखिए जो हमारे पास है फोर ए का स्केयर माइनस ट्वेंटी फाइव, फोर किसका स्केयर है, टू का, ठीक है। आप देखें ए का स्केयर अगर होता ना फोर है तो इसका कभी नहीं स्केयर लिया जा सकता, क्योंकि ए तो हमारे पास एक ही होता, लेकिन यहाँ पे स्केयर में है तो टू ए का स्केयर माइनस ट्वेंटी फाइव किसका स्केयर है, फाइव का, फाइव का स्क्वायर, ठीक है। ये हमारे पास चीज़ आ गई ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, ए बी, ठीक है, A minus B, two A plus five and two A minus five, ठीक है। सिंपल इस फॉर्म में लेके आना है। देन सिक्सटीन बी का स्क्वायर माइनस ए का स्क्वायर, सिक्सटीन किसका स्क्वायर है, फोर का, फोर बी का स्क्वायर माइनस ए का square, four B plus A, four B minus A, एक बार ए प्लस बी और second time A minus B, ठीक है। ये चीज़ जो हमारे पास है ये ये रिमूव हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। अब जो क्वेश्चन नंबर थ्री है वो थोड़ा सा चेंज है, ठीक है, लेकिन कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। यहाँ देखें अब जो हमारे पास ये चीज़ ए है ये बी है, क्योंकि फार्मूला है ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, तो ये माइनस वन है, ठीक है, तो माइनस में हमारे पास फार्मूले में आ जाएगा, तो ये हमारे पास एक्स प्लस वन का स्क्वायर है, ठीक है। अब देखें एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर, ठीक है, ए और ये हमारे पास वन बी है, ए और ये बी, ए प्लस बी और A minus B, A minus B, ठीक है, माइनस वन आ गया। X plus one plus one, X plus one minus one हमारा हमने लिख दिया। अब क्या करना है, अब इसको सॉल्व करना है। Plus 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 one and one two, X plus two plus minus minus one और वन कट कर देंगे, वन में से वन माइनस करें तो हमारे पास क्या आ जाता है ज़ीरो, तो हमारे पास रिमेनिंग क्या है यहाँ पे सिर्फ एक्स, तो हमारे पास आंसर क्या आ गया एक्स प्लस टू ब्रैकेट में और हमारे पास सात एक्स, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए हमारे पास है एक्स का square minus Y plus Z का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे हमारे पास ये चीज़ ए है और ये बी है, ठीक है। सॉल्यूशन देन अगेन क्वेश्चन, अब इसको फार्मूला में लेके आएंगे, ए का स्क्वायर माइनस बी का square, A plus B ए सॉरी ए एक minute, A plus B A minus B, ठीक है। X X plus Y plus Z, ये पूरा वाई प्लस जी यहाँ पे आ गया, ठीक है। यहाँ पे माइनस मिड में इसलिए है क्योंकि इसको इससे मल्टीप्लाई किया साइन को, ठीक है। तो हमारे पास आ गई X plus Y plus Z, X minus Y minus Z, ठीक है। अब नंबर फाइव जो हमारे पास है क्वेश्चन, इसमें हमने दो बार स्क्वायर लिया गया, ठीक है। फोर है, एक बार हमने स्क्वायर लिया एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, टू टू ज़ार फोर हमारे पास होता है, ठीक है। एक्स स्क्वायर का स्क्वायर, ठीक है, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर, दो बार हमारे पास आ गया, ठीक है। एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, देन एक्स का, अब हमारे पास ये देखें, ये चीज़ हमारे पास आ रही है ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और ये ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर। हम इस चीज़ को करते हैं फार्मूला, क्योंकि यहाँ पे हमारे प्लस का साइन है, इसको एज इट इज़ लिख देंगे। इस चीज़ का हम दोबारा स्क्वायर लेंगे, ठीक है। एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर खोलेंगे तो ये चीज़ रिमूव होगी, X plus Y X minus Y, तो क्या हमारे पास आंसर आ गया, एक्स का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर, एक्स प्लस वाई और एक्स माइनस वाई, ठीक है। अब ये देखें, इसके फाइव पार्ट्स मैंने आप लोगों को करवाए हैं, रिमेनिंग पार्ट्स आप लोगों ने खुद करने हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा सा ध्यान देना है फैक्टराइजेशन का, बाकी इसमें कोई डिफ़िकल्टी नहीं है, ठीक है। आप लोग ये अपनी कॉपीज़ पे कीजिएगा और काम प्रॉपरली अपनी कॉपीज़ पे अटेम्प्ट किया करें।